Unshaded का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Unshaded का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिस पर कोई शेड ना हो, यानी कि जिस पर कोई छाया ना हो, उसे भी हम Unshaded कह सकते हैं। इसके अलावा जिस पर कोई कलंक ना हो या कोई दाग ना हो, उसको भी Unshaded कहा जा सकता है। यानी कि बेदाग, अकलंक, बेदाग या अकलंक का मतलब कि जिस पर कोई दाग ना हो या कोई कलंक ना हो या कोई धब्बा ना हो। इसके अलावा इसका अर्थ होता है छाया रहित या जहाँ छाया न हो, यानी कि जो छाया के बिना कोई चीज़ हो या जहाँ पर छाया न हो उसको हम Unshaded कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि समुद्र छाया रहित था या समुद्र तट छाया रहित था, यानी कि समुद्र के तट पर कहीं पर भी छाया नहीं थी या छाया के लिए कोई चीज़ नहीं थी, तो आप कहेंगे the beach was unshaded, the beach was unshaded.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।